Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है vikas31tech। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से एक Professional YouTube Banner kaise bana सकते हैं। YouTube banner क्या होता है? जब कोई अपने मोबाइल से या अपने कंप्यूटर से आपके चैनल पे आता है तो आपके चैनल पे जो लोगो होता है उसके पीछे एक बड़ा सा पोस्टर दिखाई देता है, उसे ही हम चैनल आर्ट भी कहते हैं और चैनल बैनर भी कहते हैं। जैसे आप मेरे इस चैनल पे देख सकते हैं, मेरे ये फ़ोटो के पीछे ये देख सकते हैं बड़ा सा पोस्टर लगा हुआ है, यही होता है YouTube banner. तो अगर आप अपने चैनल को एक Professional लुक देना चाहते हैं तो आपको ये YouTube banner बनाना आना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाऊंगा कि आप इसे कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर इस चैनल पर न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लास्ट तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। मैं बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और चलते हैं मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। तो आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। YouTube banner बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है पिक्सल लैब। तो हम चलते हैं प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे पिक्सल लैब, सर्च करेंगे और ये आप देख सकते हैं ये सबसे ऊपर आ गई है। इसको अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। मैंने अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर रखी है पहले से ही, तो मैं आपको यहाँ से ओपन करके दिखाऊंगा। ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये खुल चुकी है एप्लीकेशन। तो जब आप इंस्टॉल करके खोलेंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा अलाउ मीडिया का, आप उसको येस कर देना, ठीक है। तो इसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। जो ये थ्री डॉट दिख रहे हैं आपको, इन पे क्लिक करना है और यहाँ से इमेज साइज सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करना है। हमें अपने चैनल के लिए बैनर बनाना है तो हम यूट्यूब चैनल बैनर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये न्यू टेक्स्ट जो आ रहा है इसको यहाँ से डिलीट कर लेंगे, ओके कर देंगे। ये आ गई हमारे सामने स्क्रीन। उसके बाद हम यहाँ जो ये प्लस वाला आइकन दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से फ्रॉम गैलरी, यहाँ से हम एक पिक्चर लेंगे। पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि हमारा बैनर कैसा दिखेगा। तो हम, मैं आपको समझाने के लिए एक पिक अपलोड कर लेता हूँ। पहले इस वाली पिक को मैं अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है।
इसको यस कर देंगे। उसके बाद इसको यहाँ से पकड़ के हम बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये आपको ये ब्लू पोर्शन दिख रहा है, ये आपका जो बैनर है वो मोबाइल फ़ोन में यहाँ ऐसा दिखेगा आपको, जितना ये ब्लू पोर्शन है उतना ही दिखाई देगा। अगर आप टैबलेट यूज़ कर रहे हैं तो टैबलेट पे आपको ये वाला जो ये डार्क ब्लैक है यहाँ तक दिखाई देगा, और अगर आप डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये पूरी पट्टी दिखाई देगी, और टीवी पे ये पूरा टीवी पे दिखाई देगा ऐसे। तो ये मैंने आपको समझाने के लिए एक इमेज डाली थी इसमें। अब हम क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे इस पे क्लिक करना है और इस इमेज को यहाँ पे लॉक कर देना है। लॉक करने से क्या होगा कि ये इमेज अब हिलेगी नहीं, ठीक है, ये यहाँ पे फिक्स हो गई है। उसके बाद हमें यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट ले लेना है, ये ए पे आके इस पे क्लिक करना है, यहाँ से टेक्स्ट पे क्लिक करना है और इस टेक्स्ट में यहाँ पे हमें एडिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे टेक्स्ट लिख देना है। जो भी आपके चैनल का नाम है या जो भी आप लिखना चाहते हैं वो लिख लेना। मैं आपको बस एक तरीका बता रहा हूँ कि आप कैसे प्रोफेशनल वे से प्रोफेशनल एक YouTube banner बना सकते हैं अपने लिए, ठीक है, अपने चैनल के लिए। तो मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ, vikas31tech। उसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद इसको यहाँ से पकड़ के मूव कर देते हैं यहाँ पे। तो हमें मोबाइल के हिसाब से बनाना है ताकि हमारे मोबाइल पे भी सब कुछ अच्छे से दिखे। तो हमें जो भी काम करना है अपना इस ब्लू वाले पोर्शन में ही करना है, ठीक है। उसके बाद हम इसे यहाँ पे लिख देंगे, ये ऐसे कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ से इसका कोई फंट चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से हम स्टाइल्स पे नहीं, स्टाइल्स वाला नहीं, इसमें हम यहाँ से ये स्क्रॉल करेंगे इसको, यहाँ से ये फंट पे जाएंगे और जो हमें फंट चाहिए वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे कोई भी आपको जो अच्छा लगे वो कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डैनियल ब्लैक कर लेता हूँ जैसे, और यहाँ से इसे ओके कर देंगे। ओके करेंगे तो ये आपका ऐसा कल हो गया फंट। और अगर आप इसे सिंपल रखना चाहते हैं तो सिंपल भी रख सकते हैं। जैसे मैंने ये वाला सिलेक्ट कर लिया और ओके कर दिया, ये यहाँ से सिंपल हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे कोई इमेज भी लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे इमेज लगाना चाहते हैं इमेज भी लगा सकते हैं, ठीक है। वो भी वैसे ही प्लस पे क्लिक करके फ्रॉम गैलरी में जाके वहाँ से इमेज यहाँ पे लगा सकते हैं आप। उसके बाद हमें यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे एक चीज़ और बता दूँ आपको मैं, इसमें हम यहाँ पे एक स्ट्रोक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसे इनेबल करना है तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। और यहाँ से ग्रेडियंट करके हम यहाँ पे इसके कलर भी फिल कर सकते हैं। इसमें ओके कर देंगे। यहाँ से आप इसे शेडो दे सकते हैं, इनेबल करेंगे तो ये शेडो आ गई, ओके कर सकते हैं। अभी आप में से कई लोग पूछ रहे, सोच रहे होंगे कि ये पीछे वाली इमेज का हम क्या करेंगे, इसे कैसे हटाएंगे, हम तो इसी के ऊपर ओवरराइट कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, मैं आपको सारा अच्छे से समझाऊंगा, आप बस देखते रहिए। vikas31tech हो गया। उसके बाद हम यहाँ पे इसको फिक्स कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम फ्रॉम गैलरी में जाएंगे। मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक इनकी ट्रांसपेरेंट इमेज डाउनलोड कर रखी है, तो हम इस पर फेसबुक पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम इसका सिलेक्ट कर लेंगे, क्रॉप भी कर सकते हैं। ये काफ़ी बड़ी आ गई है। इसके साइज़ को हम यहाँ से स्मॉल कर लेंगे, फिर इसको यहाँ पे ले आएंगे और स्मॉल कर लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे और हम इसे यहाँ से इस वाले सिलेक्ट क्रॉप वाले ऑप्शन पे जाके इसको यहाँ से क्रॉप कर लेंगे, ओके कर देंगे और इसको और छोटा कर देंगे और यहाँ पे मूव कर देंगे। नाम को थोड़ा सा ऊपर कर लेंगे, इसको यहाँ पे कर देंगे और छोटा कर देंगे, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद फिर से प्लस पे क्लिक करेंगे, फ्रॉम गैलरी में जाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे इंस्टाग्राम वाले पे क्लिक करेंगे, इसको ओके कर देंगे। इसका साइज़ भी थोड़ा छोटा कर लेंगे, यहाँ से थोड़ा सा पकड़ के नीचे करेंगे। इसका साइज़ भी उसी जितना कर लेंगे जितना हमने फेसबुक का रखा, इसका फेसबुक का रखा हुआ है, ठीक है। तो इसको यहाँ पे सेट कर लेंगे, इसका साइज़ और थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, और छोटा कर सकते हैं। इसको यहाँ पे सेट कर लेंगे। उसके बाद हम फिर से प्लस वाले आइकन पे जाएंगे और यहाँ से हम फ्रॉम गैलरी करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पे ट्विटर वाले इमेज को ले आएंगे। इसके बाद यहाँ से इसे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक करेंगे, हम इसे थोड़ा सा यहाँ पे क्रॉप कर लेंगे इसको यहाँ पे ओके करेंगे और इसका साइज़ जो है वो हम छोटा कर देंगे, ठीक है। इसको और छोटा कर देंगे और छोटा, इसको यहाँ से पकड़ के यहाँ मूव कर देंगे और छोटा कर देंगे साइज़, इन तीनों के बराबर इसको यहाँ पे कर देंगे, ठीक है, ये ऐसे। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे ऑप्शंस देख सकते हैं, जैसे मैं इस इमेज पे क्लिक करूँ, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं। ये पोजीशन है, पोजीशन पे क्लिक करके आप इसकी पोजीशन को मूव करा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये रिलेटिव पोजीशन है, आप इसको जहाँ रखना चाहते हैं, सेंटर में रखना चाहते हैं या इस तरफ रखना चाहते हैं या लेफ्ट साइड में रखना चाहते हैं, तो आप यहाँ से क्लिक करके इसे रख सकते हैं, ऐसे मूव कर सकते हैं रिलेटिव पोजीशन से। उसके बाद इसमें क्रॉप का आपको पता ही है। उसके बाद ये रिलेटिव साइज़ है, साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। उसके बाद इसमें कोई कलर करना चाहते हैं आप तो यहाँ से इनेबल करके यहाँ पे कलर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद और इसमें उसके बाद आपको प्लस वाले आइकन पे जाना है और यहाँ से फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको ये वाली इमेज जो हमें YouTube banner के लिए है वो वाली सिलेक्ट करनी है। आपको ये गूगल पे मिल जाएगी। इस वाली इमेज को यहाँ से ओके कर देना है और यहाँ से इसको पकड़ के बड़ा कर देना है। इसके लिए आपको एक चीज़ बता दूं कि ये इमेज हम कहाँ से लेंगे। इसके लिए आपको बैक जाना है, अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे गूगल टाइप करना है, गूगल डॉट कॉम। उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है blank YouTube channel art template, blank YouTube channel art template. वहाँ से उसके बाद आपको यहाँ पे इमेजेस पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारी ब्लैंक इमेजेस हैं। आप इनमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने वापस उसी एप्लीकेशन में। तो हमने ये यहाँ पे कर दी। उसके बाद इसको हम यहाँ से हम इन सब चीज़ सबको लॉक कर सकते हैं। अब मैं बताऊंगा आपको, जैसे इस वाली इमेज को अनलॉक कर दो और इसे यहाँ से हम डिलीट कर दें।
इस वाली इमेज को जो हमने अभी अपलोड करी है उसको सबसे ऊपर ले आएँ इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं अब इसको हटा के कि हमने जहाँ पे टेक्स्ट लिखा था, हमें जो चाहिए था पोर्शन वहीं पे हमारा टेक्स्ट है और ये काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। इस पे क्लिक करके आप इसे सेंटर में कर सकते हैं। यहाँ से रिलेटिव पोजीशन, यहाँ से इसे सेंटर में कर सकते हैं, ठीक है। और उसके हिसाब से फिर इनको एडजस्ट कर सकते हैं। इसको यहाँ पे कर दो, इसको यहाँ पे और इसको यहाँ पे। इस तरीके से आप अपना बैनर बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप कोई इमेज चाहें वो भी इसमें डाल सकते हैं, कोई शेप चाहें वो भी यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो पट्टी है ये आपकी डेस्कटॉप पे दिखाई देगी और ये बीच का ये वाला पोर्शन आपका मोबाइल पे दिखाई देगा। इस तरह से आप अपना ये चैनल बैनर बना सकते हैं यूट्यूब का। मैं आपने आपको तरीका बताया है, ठीक है। आप इसमें कुछ भी अपना क्रिएटिव माइंड लगा के और अच्छा बेटर बना सकते हैं इससे, ठीक है। उसके बाद आपको इस पर क्लिक करके इसे सेव कर देना है, सेव एज इमेज। यहाँ पे आपको इसकी क्वालिटी तो सही है, इसी क्वालिटी में चाहिए हमें। सेव टू गैलरी कर देंगे, ये आपकी इमेज सेव हो गई। इस तरीके से आप अपना YouTube चैनल के लिए जो बैनर है वो बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, एक प्रोफेशनल लुक के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें, ठीक है। और चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी ये वीडियोस और भी नई नई वीडियोस मिलती रहें। Thank you.